नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। इसरो इस साल बहुत मेहरबान हो रहा है आईटीआई वाले बच्चों पर। लगातार इसरो की मल्टीपल यूनिट में आप लोगों को वैकेंसीज देखने को मिली है। इसरो की जो नौकरी है डीआरडीओ से कंपेयर करें तो एक लेवल ज़्यादा आप लोगों को प्रोफाइल पे हायर किया जाता है इसरो में। डीआरडीओ में आप लोगों को टेक्नीशियन ए की प्रोफाइल दी जाती है, यहाँ पर टेक्नीशियन बी की प्रोफाइल दी जाती है, ठीक है। तो इसरो की नौकरी अगर कंपेयर करें डीआरडीओ से तो एक जो है अच्छा पद यहाँ पर आप लोगों को मिलता है। अब की बार जो वैकेंसी आप लोगों के लिए आई है वो अहमदाबाद यूनिट से आई है। इससे पहले जो आप लोगों के लिए वैकेंसीज आई थी उसके एग्ज़ाम आई थिंक आप लोगों के लिए इसी महीने आप, आप लोगों के 20 तारीख के आसपास होने वाले हैं। ये सब जानते हैं जो फॉर्म फिल करके बैठे हुए हैं। बाकी इस वीडियो में मैं पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करूंगा। एक हमारे एस सी वी टी वाले बच्चे हैं, थोड़े से परेशान होंगे क्योंकि उनकी कैटेगरी यहाँ पर नहीं दे रखी है। यहाँ पर एन सी वी टी से आप लोगों का काम चलेगा। एस सी वी टी अगर यहाँ पर देता तो मैं प्रॉपरली आप लोगों को बोल देता एस सी वी टी वाले अप्लाई करो। फिर भी मैं एक बार इसरो के जो इनके सेंटर से कॉलिंग के इन पे कॉल करके कल कंफर्म कर लूँगा, और जब आप लोगों के लिए कल रात में या परसों आफ्टरनून में फॉर्म की वीडियो लाऊंगा तब आप लोगों को मैं क्लैरिटी दे दूंगा कि एस सी वी टी वाले भर पाएंगे या नहीं भर पाएंगे। अब बढ़ते हैं, इसमें ट्रेड वाइज चीज़ें आपको प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उससे पहले वैकेंसी का काउंट बहुत ज़्यादा नहीं है। इसरो ने अगर वैकेंसी निकाली है तो काउंट आपको ज़्यादा नहीं दिया है, कहीं पे 36, कहीं पे 30, कहीं पे 40, इस तरीके से आप लोगों को वैकेंसीज देखने को मिली है। फिटर के लिए 4 पोस्ट है, जिसमें यूआर की 2 है, ओबीसी की 1 है और एसटी की 1 है। अब भैया एससी वाले बच्चे बोलेंगे सर जी हमारी तो पोस्ट दे नहीं रखी तो हम क्या करें। देखो भाई, जिसमें एससी नहीं दे रखी वो बच्चे जो है यहाँ पर यूआर से फॉर्म फिल करेंगे। अब मान लो वहाँ पर ओबीसी की ही वैकेंसी है तो एससी वाले बच्चे, यूआर वाले बच्चे क्या करेंगे, एसटी वाले बच्चे क्या करेंगे। तो भाई इनके लिए वैकेंसी नहीं है उस कैटेगरी में, ये बच्चे नहीं फिल कर सकते, ठीक है। अगर यहाँ पे यूआर होती ओबीसी की जगह या मल्टीपल कैटेगरी होती साथ में यूआर होती और आपकी जैसे यहाँ पर एससी नहीं है तो फिर मैं आपको बोलता यूआर से कर दो, लेकिन यहाँ पर ओबीसी की है तो ओबीसी से ही कर पाएंगे। ये चीज़ें बहुत बच्चों को नहीं पता रहती तो ये भी आपको बता दिया। मशीनिस्ट में एक पोस्ट है ओबीसी से, same condition tenth pass plus ITI, ITI नहीं है तो नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट भी आपका चल जाएगा। एससीवीटी वाले बच्चे ध्यान से सुनो, जिन बच्चों के पास एससीवीटी नहीं है, एससीवीटी है सॉरी एससीवीटी है लेकिन साथ में उन्होंने अप्रेंटिस किया है तो वो टेंथ प्लस अप्रेंटिस के बेस पे फॉर्म ईजिली डाल सकते हैं। बाकी मैं परसों तक आपको क्लैरिटी तो दे ही दूंगा, शॉर्ट वीडियो के माध्यम से या फॉर्म वीडियो बनाते टाइम आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद इलेक्ट्रिशियन की देख, इलेक्ट्रॉनिक्स की देखो अच्छी खासी वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक वाले बच्चे इसमें अप्लाई करेंगे। 15 पोस्ट दिए इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की, जिसमें यूआर की 5 है, ओबीसी की 5, इसमें एसटी की 3 है, ईडब्ल्यूएस की 2 है। वही सेम कंडीशन जो ऊपर कैटेगरी वाइज आपको बताई है।
आगे अगर मैं बात करूँ आईटी की, आईटी में पाँच वैकेंसी है, इसकी भी आपको आईटीआई होती है, आप जानते ही हैं। और यहाँ पर यूआर की दो है, ओबीसी की दो, एसटी की एक। सेम कंडीशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपको आईटीआई चाहिए, साथ में टेंथ पास चाहिए। अगर आईटीआई नहीं है या एससीवीटी का सर्टिफिकेट है, अप्रेंटिस की है, तो आप टेंथ प्लस उसके बेस पे भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर I C T S M, I C T S M को लेकर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर जी कोपा वाले इसमें डाल पाएंगे। देखो भाई, इसरो कोपा को मौका नहीं दे रहा है। मैं जानता हूँ कि हर जगह पर कोपा के रिक्वायरमेंट होने चाहिए क्योंकि कंप्यूटर हर जगह पे है। अब ये ऐसा क्यों कर रहे हैं इसकी तो जानकारी डिपार्टमेंट ही दे सकता है। अब ये बच्चे बहुत परेशान हैं क्योंकि इनके लिए वैकेंसी नहीं आ रही है कोपा वालों के लिए। एक चीज़ और, कोपा वाले बच्चे एक चीज़ को लेकर और परेशान रहते हैं। आपने देखा होगा पासा लिखा रहता है कहीं पर, P A double S A, वो भी कोपा ही होती है। जहाँ पर आपको वैकेंसी दिखे तो उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आई सी टी एस एम बोल दें या I T E S M बोल दें, इसमें पाँच वैकेंसी है, दो यू आर, एक ओ बी सी, एक एस टी, एक ई डब्ल्यू एस। अब एस सी नहीं है तो एस सी वाले बच्चे यू आर में जाके अप्लाई करेंगे। सेम कंडीशन जो आपको मैंने बताई वही चीज़ रखी हुई है। उसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन की अभी जो पीछे यूनिट में वैकेंसीज आई है उसमें भी वैकेंसीज कम थी, लेकिन उसमें यू आर कैटेगरी दे रखी थी। लेकिन इसमें अगर हम देखें तो इसमें ओ बी सी दे रखी है, तो इसमें ना यू आर कर सकता, ना एस सी कर सकता, ना एस टी कर सकता। जिसके पास ओ बी सी का non creamy layer, creamy layer नहीं, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है, वो अप्लाई करना, सेम कंडीशन क्वालिफिकेशन की। ड्राफ्ट्समैन जो मैकेनिकल है वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन पोस्ट एक ही है। गर्ल्स ने बहुत ज़्यादा ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल से आईटीआई किया है, सिविल से किया है, तो वो इसमें देख सकते हैं। Same condition ITI plus tenth वाली। उसके बाद टेक्नीशियन केमिकल की वैकेंसी है, एक पोस्ट है, आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट में इसमें आईटीआई चाहिए। उसके बाद टर्नर की एक पोस्ट है, यूआर में है, इसमें हर कैटेगरी का बच्चा डाल सकता है लेकिन यूआर से। उसके बाद आरएनएसी एक पोस्ट है और यहाँ पर जो है आप लोगों की क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। अगर मैं ओवरऑल देखूं तो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की सबसे ज़्यादा पोस्ट है, लेकिन अगर ओवरऑल देखें तो ज़्यादा पोस्ट नहीं है अगर और डिपार्टमेंट से कंपेयर करके देखें। यहाँ पर पंद्रह पोस्ट है और आप लोग अप्लाई ज़रूर करना। फिटर के लिए चार पोस्ट है, बाकी आप लोग जो है नीचे बढ़ते हैं और नीचे जाके आप लोगों को चीज़ें अच्छे से समझाते हैं। एज इसमें अठारह से पैंतीस साल है, जो आपकी एज कैलकुलेट की जाएगी इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस के बेस पे कैलकुलेट की जाएगी, यानी इस डेट पे आपकी एज अट्ठारह से कम नहीं होनी चाहिए और पैंतीस से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे आपको और जानकारी प्रोवाइड करते हैं। इसमें आप लोगों को पता ही है रिटर्न होता है और रिटर्न के बाद आपका स्किल टेस्ट होता है। आप लोगों को अस्सी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं टेक्निकल पार्ट के, और टेक्निकल अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो निकाल लीजिए। आईटीआई में आप लोगों ने जो है टेक्निकल अपना स्ट्रॉन्ग करके रखा हुआ है।
अगर मैं इसकी पढ़ाई की बात करूं, मैं कुछ नहीं बोलूँगा, ना आप मेरा कोर्स लो ना मेरी कोई क्लास लो, बाकी दूसरे का लेना है मैं उसके बारे में नहीं जानता। अगर आपके पास एशियन की बुक है, एशियन की बुक आईटीआई की आप जो है पूरी समझ लो अच्छे तरीके से। एशियन नहीं समझ आती निमी से पढ़ो, साथ में एक यूथ का पीडीएफ आता है या बुक आती है, आप वो ले लो। बस आपने अगर ये दोनों चीज़ कर ली और एमसीक्यूज जितने लगा लिए, आप लोग आसानी से इसका एग्ज़ाम क्रैक कर लोगे। दोबारा से बोल रहा हूँ, एशियन लो या निमी लो प्लस यूथ लो। यूथ में आप लोगों को इसरो के जो क्वेश्चंस हैं पिछले वाले वो मिल जाएंगे, और इसरो की एक दो साइट ऐसी है मल्टीपल यूनिट की जहाँ पर आपको इनके प्रीवियस पेपर भी दिख जाते हैं। एक चीज़ मुझे बेकार लगी यहाँ पर कि फ़ीस जो है पाँच सौ रुपये रखी है दोनों कैटेगरी की, लेकिन ये बोल रहे हैं कि एस सी एस टी वाले बच्चों को तो हम पैसे वापस कर देंगे जब वो बच्चा एग्ज़ाम दे देगा, लेकिन यू आर के चार सौ वापस करेंगे, सौ रुपये हम लोग रख लेंगे। अब ऐसा इन्होंने क्यों किया मैं बताता हूँ इसके पीछे रीज़न। ये लोग जानते हैं कि बहुत बड़ी संख्या में बच्चे फॉर्म फिल करते हैं और एग्ज़ाम भी नहीं देने आते, जिसकी वजह से इनके पास एक बहुत बड़ा फंड इकट्ठा हो जाता है और ये जो है वो बच्चों का पैसा रख लेते हैं, क्योंकि जो बच्चा एग्ज़ाम देने जाएगा उसी को ही वो पैसा रिटर्न किया जाता है। आशा करता हूँ ये पॉइंट से आप लोग समझे होंगे, क्योंकि पहले जो वैकेंसी होती थी उसमें सिर्फ फ़ी रखी जाती थी, ये जो एडिशनल पैसा है चार सौ पाँच सौ रुपये जो ले रहे हैं बच्चों से, ये नहीं रखा जाता था। तो फ़ी का मैंने आपको बता दिया है, इक्कीस आठ, ज़्यादा समय नहीं दिया, बीस दिन है आपके पास, फॉर्म आप लोग इक्कीस आठ तक भर सकते हैं। ये कुछ कॉन्टैक्ट नंबर है, अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो इनसे आप लोग ले सकते हैं। मेरी तरफ से जानकारी संपूर्ण हुई, मैंने अपनी तरफ से जानकारी आपको दे दी है। अब मैं आपको इनकी ऑफिशियल साइट पे लेके चलता हूँ, आप लोग जो है यहाँ पर इसका फॉर्म भी देख सकते हैं। फॉर्म की वीडियो दोबारा बोल दूँ, परसों तक आपको प्रोवाइड करूँगा, आज पॉसिबल नहीं है क्योंकि कल रिसर्च करना है ढंग से। यहाँ पर से इसका एडवर्टाइजमेंट आपको मिल जाएगा, मोर डिटेल्स पे आप मोर एडिट्स पे आप क्लिक करेंगे, यहीं से आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, यहाँ से आपको फॉर्म फिल करने का ऑप्शन दिख जाएगा। बाकी फॉर्म की वीडियो जब लाऊंगा तो आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। हाउ टू अप्लाई देखना है, कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे सारी जानकारी है। मेरी तरफ से सारी जानकारी मैंने दे दी है। कोई सवाल होगा तो कमेंट बॉक्स में आप लोग मेंशन कर देना। धन्यवाद।